दोस्तों वैसे तो WWE की रिंग में एक से बढ़ कर एक मैचेस लड़े गए हैं इन में से कई मैचेस ऐसे भी थे जो अपने आप में ही इतिहास बन गए जहां एक तरफ WWE की रिंग में रेसलर ने अपनी ताकत का जलवा लोगों को दिखाया है तो वहीं इस रिंग में कई अजीब औ गरीब घटनाएं भी हुई है ये घटनाएं सिर्फ रेसलर्स के लिए ही नहीं बलकि देखने वालों के लिए भी काफी शर्मनाक थी इन घटनाओं के बारे में बहुत ही कम लोगों को जानकारी है WWE की रिंग में घटी उन शर्मनाक घटनाओं में से 5 सबसे शर्मनाक घटनाओं की जानकारी हम आज के इस वीडियो में आपके लिए लाएं हैं ये घटनाएं जान बूचकर की गई थी या फिर ये महज एक हाथसा था इसके बारे में कोई नहीं जानता और इस वीडियो को देखने के बाद आप अपना पेट पकड़ कर हसने वाले और साथ ही साथ आपको बहुत जोर का जटका भी लगेगा तो चलिए इस वीडियो को करते हैं शुरू Welcome back दोस्तों स्वागत है आपका Celebs for Style में सबसे पहली घटना के बारे में बात करें तो ये घटना WWE की famous female wrestler इव मारिया के साथ हुई जब इव मारिया अपने fans को high कर रही थी तो उसी दोरान उन्हें सब के सामने शर्मिंदा होना पड़ा मैच से पहले उनकी ब्रा की strip तूट गई पहले इव मारिया ने खुद को अपने हाथों से उस जगा को कवर कर लिया और खुद के तन को छुपा लिया और फिर referee ने उन्हें टौविल दिया तब मारिया खुद को टौविल से कवर करके रिंग से बाहर चली गई वैसे तो मारिया ने खुद को एक्सपोज होने से बचा लिया था लेकिन ये मुमेंट उनके लिए और देखने वालों के लिए काफी शर्मनाक था अब ये गलती से हुआ या script का हिस्सा था ये अभी तक नहीं पता है दूसरी घटना की बात करें तो एक मैच के दोरान बिक्षो ने किसी बात पर ओडियन्स के एक आदमी का गुस्से में गला पकड़ लिया था और उस आदमी को उठा कर रिंग की रसियों के साहरे खड़ा कर दिया था बिक्षो की इस हरकत की वज़ा से वो आदमी इतना डर गया था कि उसने अपनी पैंट गीली कर दी थी जिसे देखकर खुद बिक्षो भी हैरान हो गए थे अपनी हरकत से शर्मिन्दा होकर वो आदमी भी काप रहा था और ओडियन्स के साथ साथ वहां खड़े सभी लोगों का ध्यान उस आदमी परी था तीसरी घटना WWE की सबसे शर्मनाग घटनाओं में से एक है रिंग में जब एक बार दो महिला रेसलर एक दूसरे के साथ फाइट कर रही थी तब फाइट के दौरान एक महिला रेसलर ने अपने ओपोनेंट रेसलर की पैंट खोल दी जिसकी वज़े से उस महिला रेसलर का अंडर वियर साथ साथ दिखाई दे रहा था अपनी इस हालत से शर्मसार होकर वो महिला रेसलर ने जल्दी से खुद को कवर किया और रिंग से बाहर चली गई एक बार डबली डबली की रिंग में एक मैच के दौरान जब दो रेसलर लड़ रहे थे और उनमें से एक रेसलर हार कर रिंग में गिरा हुआ था तब ही अचानक से रिंग में एक फीमेल रेसलर आई और हारे हुए रेसलर की पिटाई करने लगी पिटाई के दौरान उस फीमेल रेसलर ने हारे हुए रेसलर के प्राइवेट पार्ट पर लात भी मारी एक और वाक्या हुआ जब डबली डबली की रिंग में वुमेन रेसलिंग मैच के दोरान जब दो फीमेल रेसलर्स आपस में लड़ रही थी तब उस लड़ाई में रेसलर्स अपने रेसलिंग मूव्स दिखाने की जगा एक दूसरे के कपड़े फाणने लगी ये घटना देखने वालों के लिए काफी शर्मनाक थी तो दोस्तों ये थी WWE की रिंग में हुई कुछ घटनाएं जो कभी-कभी थोड़ी सी फानी थी और कभी-कभी बहुती ज़ादा शर्मनाक थी और इन घटनाओं को देखने के बाद आप भी शॉक्ड हो गए होंगे वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से लाइक, कॉमेंट, शेयर कर डालिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक बने रही है आप और प्यार देते रही है सेलेप्स फॉर स्टाइल को शुक्रिया